Hello, welcome students. Today we are starting part 2, chapter 4, civics. So first topic is communalism. तो चलिए अब Communalism क्या होता है, सिंपल सा बात है, आप समझेंगे। Communalism कब होता है कि जब आप किसी एक Religion को ज़्यादा इम्पोर्टेंस देते हैं या आप सोचते हैं कि ये Religion ज़्यादा पावरफुल है या उसके जो फॉलोअर्स हैं उनको ज़्यादा इम्पोर्टेंस मिलनी चाहिए या किसी कंट्री में इस Religion को ज़्यादा पावरफुल होना चाहिए, तो ये आपकी एक कम्युनल फीलिंग है। और जो आप इस वर्ड के एंड में देखेंगे क्या लिखा है आपका, I S M, तो ये एक आइडियोलॉजी होती है जिसको आप लिज्म कहा जाता है, एल I S M. तो लिज्म वो वर्ड्स में लगता है जो भी किसी की आइडियोलॉजी होती है जिसको आप फॉलो करते हैं। तो Communalism भी एक तरीके की एक सोच है, एक आइडियोलॉजी है जो कई लोगों के अंदर होती है, जो सोचते हैं कि उनका Religion ही पावरफुल है या उनका Religion ही इम्पोर्टेंट है, बाकियों का जो Religion है वो इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। तो चलिए अब हम देखते हैं इसमें क्या है आगे। The problem begins when, uh, religion is seen as the basis of the nation. ठीक है, the example of Northern Ireland in chapter third shows the dangers of such an approach to nationalism. अब आपको पता है वहाँ पे क्या हुआ था, सबने कहा था कि भाई हम तो इस Religion के हैं, कोई कहता था कि हम इस Caste के हैं। तो अगर इस तरीके से आप सोचेंगे तो क्या होगा, आपकी जो नेशनलिज्म है, जो आपकी राष्ट्रीयता है देश की, उसको क्या हो जाएगा, खतरा हो जाएगा, क्योंकि आपके यहाँ नेशनलिज्म तो होगा ही नहीं, आप सोचेंगे ही नहीं। अभी भी अगर आप हमारी कंट्री में देखें तो ज़्यादातर आप देखेंगे कोई कहता है हम हिंदू हैं, कोई कहता है मुस्लिम है, अगर आप कहेंगे सिख है, ठीक है। और उसके अंदर भी बहुत सारे आपके Caste डिवीजन होते हैं, कोई कहते हैं हम ब्राह्मण हैं, कोई कहता है क्षत्रिय हैं, कोई अपने आप को कहता है हम एस टी एस सी हैं। तो ये सारे आपके डिवीजन देखने को मिलते हैं, बट आपको कोई ये नहीं कहने को मिलता कि हम इंडियन हैं। तो वही वो चीज़ यहाँ पे समझाना चाह रहे हैं। उसके बाद हम आगे देखते हैं, the problem becomes more acute when religion is expressed in politics in exclusive and partisan terms. अब जब आपका जो Religion है, जब वो आपके politics में आ जाएगा और आपके जो पार्टीशन टर्म्स में उसको डिवाइड करने लग जाएगा, तो आपका क्या होगा, तो आपके जो वन Religion के जो फॉलोअर्स होंगे, जो, जो लोग होंगे, वो दूसरे से क्या हो जाएंगे, अगेंस्ट होने लग जाएंगे, ठीक है ना। This happens when beliefs of one religions are presented as superior to those of other religions. तो मैं वही आपको पहले भी कह रहा था, जब आप कहोगे कि हमारा Religion ज़्यादा अच्छा है या हमारे Religion में जो लिखा हुआ है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है या सही है, दूसरे का गलत है, तो इससे क्या होगा, दूसरे Religion के लोगों को क्या होगा, डिस्क्रिमिनेशन फील होगा, ठीक है ना। और आपकी इस फीलिंग को ही आपका Communalism कहा जाता है। तो अगर आप कभी भी ये सोचते हैं कि मैं बड़ा हूँ या हमारा Religion बड़ा है, हमारी Caste बड़ी है, ठीक है, तो ये जो फीलिंग होती है ये आपकी Communalism की ही फीलिंग है, ठीक है ना। This manner of using religion in politics is communal politics. तो अगर आप इस तरीके की politics करते हैं तो इसको आपको क्या कहा जाता है, कम्युनल politics कहा जाता है, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं।
Communal politics is based on the idea that religion is the principal basis of social community. तो अगर मैंने आपको पहले भी कहा था, जब आप सोचेंगे कि जो आपकी जो Religion है वो ही आपकी क्या है मेन चीज़ है किसी भी politics में, उसी के हिसाब से politics चलनी चाहिए, तो आप क्या हैं एक Communalism की बात कर रहे हैं। Communalism involves thinking along the following lines. अब क्या लाइंस होती हैं वो देखेंगे हम। The followers of a particular religion must belong to one community. तो उनको क्या लगता है कि किसी पर्टिकुलर Religion के लोग हैं वो किसी एक ही कम्युनिटी में होने चाहिए उसके फॉलोअर्स, ठीक है। Their fundamental interest are the same. Any difference that they may have is irrelevant और ट्रिवियल फॉर कम्युनिटी लाइफ। तो अब वो कह रहे हैं कि इनके बीच में जो अलग-अलग डिफरेंस होंगे वो एक तरीके से क्या होगा, उनका कोई रिलेशन नहीं होगा दूसरी कम्युनिटी के साथ, वो केवल अपने ही कम्युनिटी में या अपने ही Religion को ही फॉलो करेंगे। It allows followers that people who follow different religions are can't belong to the same social community. तो वो ये इस फीलिंग से क्या होता है कि जब आप सोचेंगे कि नहीं हम तो इसी कम्युनिटी के हैं, जो वो व्यक्ति है वो व्यक्ति उसी कम्युनिटी का है, तो वो दूसरी कम्युनिटी या लोगों से कैसे फैमिलियर होगा, उनसे वो एक साथ सेम सोसाइटी में नहीं रह पाएगा, ठीक है ना। अब इससे क्या होगा कि जो आपके फॉलोअर्स होंगे, जो डिफरेंट Religion के फॉलोअर्स होंगे, उनके बीच में क्या होगा, आपका जो कॉमन चीज़ें होंगी वो क्या हो जाएँगी, सुपरफिशियल हो जाएँगे और इमार्शियल हो जाएँगे। मतलब अब आपके उनके बीच में जो भी डिफरेंसेस होंगे वो क्या हो जाएँगे, बढ़ते चले जाएँगे। आप उनको इन, इस सोच से कम नहीं कर सकते कि मेरा जो Religion है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या ज़्यादा सही है, दूसरे का कम है। तो जब आप ऐसी सोच को आगे कैरी करोगे तो वो चीज़ क्या हो जाएँगी और बढ़ती चले जाएँगी, जो उनकी Religion के बीच के जो डिफरेंसेस हैं वो डिफरेंसेस और बढ़ते चले जाएँगे। Their interest are bound to be different and involve a conflict. अब जब उनके इंटरेस्ट अलग हो जाएँगे, उनको लगेगा कि हमारी सोच अलग है, तो उनसे कॉन्फ्लिक्ट पैदा होगा, लड़ाई झगड़े शुरू हो जाएँगे। In its extreme form communalism leads to the belief that people belonging to a different religions can't live as a equal citizens within the one nation. तो अब जब ये फीलिंग ज़्यादा हो जाती है तो उससे क्या होता है, आपको पता है हमारी कंट्री में क्या हुआ था, पार्टीशन हुआ। जब हम इंडिपेंडेंट हुए तो उस टाइम पे क्या हुआ, यही फीलिंग आई कि मुस्लिम्स को लगा कि जो हमारी जो Religion है उसको यहाँ सिक्योरिटी नहीं मिल पाएगी या उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस यहाँ पे नहीं मिलेंगे। तो जिनको ऐसा लगा वो लोग क्या हो गए, उन्होंने नए कंट्री की डिमांड करी और फाइनली क्या हुआ कि कंट्री का पार्टीशन किया गया। तो वो इसीलिए किया गया कि दूसरी कम्युनिटी को कहीं ये ना लगे कि वो दब जाएँगे, तो उनके लिए उनको डिस्क्रिमिनेशन ना हो, इसलिए उनको अलग दिया गया। बट आप जानते हैं कि उनसे ज़्यादा जो मुस्लिम्स हैं वो अभी भी हमारी कंट्री में रहते हैं। तो मैं यही समझाना चाह रहा था कि ये आदमी की केवल सोच होती है, जो आप सोचते हैं कि मेरा Religion ऐसा है या दूसरे का Religion ऐसा है, उसी हिसाब से सारे डिफरेंसेस पैदा हो जाते हैं, ठीक है ना। तो चलिए आगे देखते हैं अब क्या है। This belief is fundamentally flawed. People of one religion do not have the same interest and aspirations in every content. अब ये जो आपकी सोच है कि भाई ये गलत है, फ्लॉड का मतलब होता है आपकी गलत है ये सोच कि अलग-अलग जो रिलीजन के लोग हैं वो एक जैसे इंटरेस्ट नहीं हो सकते, उनके, उनके अलग-अलग इंटरेस्ट होंगे। तो आपका ये जो सोच है ये गलत है, ठीक है। Everyone has several other roles, positions and identities. There are, there are many voices inside every community. तो अगर आप डिफरेंसेस की बात करें तो हर एक रीजन के अंदर भी अलग-अलग लोगों की सोच होती है। अब आपका जो पड़ोसी होते हैं या आसपास के जो लोग होते हैं, अगर आप घर की बात करें तो सबके अलग-अलग सोच होती है, सब एक जैसा नहीं सोचते हैं। तो वही चीज़ वो यहाँ पे समझाना चाह रहे हैं। All these voices have a right to be heard. अब उनको ये है कि हर एक जो वॉइस है वो हर एक को इम्पोर्टेंस होती है और उसको सुना जाना चाहिए। Therefore any attempt to bring all followers of one religion together in contest other than religion is bound to suppress many voices within the community. अब क्या होगा कि अगर आप किसी पर्टिकुलर वॉइस को या किसी भी वॉइस को या दस वॉइस है, उन दस वॉइसेस को या दस लोगों को एक साथ करना चाहोगे तो उससे क्या होगा कि आप दस लोगों को तो एक साथ कर दोगे, पर जो उस सोच को नहीं रखते होंगे बाकी जो दस लोग होंगे वो क्या हो जाएँगे आपके उस कम्युनिटी से या उस चीज़ से बाहर हो जाएँगे। तो वो यही कहना चाह रहे हैं कि हर एक जगह पे डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें होती हैं, आप हर एक को एक साथ नहीं रख सकते, तोल सकते कि भाई नहीं वो सही है तो उसी को सब लोग फॉलो करो, ऐसा नहीं हो सकता है, ठीक है। हर एक की अपनी सोच हो सकती है और वो उस हिसाब से चलते हैं। चलिए अब आगे देखते हैं। Communalism can take various forms in politics. अब वो क्या फॉर्म्स होते हैं देखेंगे। The most common expression of communalism is in everyday beliefs. अब वो क्या बिलीफ्स हैं जो हर दिन आपको देखने को मिलता है। These routinely involves religious prejudices. Prejudices उन्हें कहते हैं जो आपके रूढ़िवादी सोच होते हैं। स्टीरियोटाइप्स होते हैं जो एक तरीके से एक ही बात को समझते हैं, बस उनको लगता है वो ही सही है, यही पहले से भी सही था, उसके अलावा कोई और सही नहीं हो सकता। स्टीरियोटाइप्स उनको कहा जाता है। एक तरीके से आप लकीर के फ़कीर कह सकते हैं, जो बस वही करना चाहते हैं, उसके अलावा वो कुछ और नहीं सुनते हैं। तो ऐसे लोग होते हैं जिनकी ऐसी सोच होती है। तो वो एक क्या होता है आपका, उनकी एक बिलीफ होती है कि भाई उनका जो सुपीरियरिटी है रिलीजन की वो ज़्यादा है और दूसरे की कम है। Okay, this is so common that we often fail to notice it even when we believe in it. दूसरा है, a communal mind often leads to a quest of for political dominations of one's own religious community. अब क्या होता है कि जब एक कम्युनल माइंड होता है, किसी भी व्यक्ति का कोई कम्युनल माइंड है, वो अगर सोचता है उस तरीके से, तो उसका जो डोमिनेशन होगा अपनी कम्युनिटीज़ के ऊपर ज़्यादा होगा। कैसे होगा? For those belonging to a majority community this takes the form of majoritarianism. अब वो क्या होता है, मेजोरिटेरियन क्या हो जाते हैं वो भी हम देखेंगे आगे। For those belonging to the minority community it can take the form of desire to form a separate political party. अब क्या होता है कि जब वो ये सोचते हैं कि उनका जो Religion है वो ज़्यादा है इम्पोर्टेंट दूसरे से, तो वो उसी Religion के लोगों के साथ ज़्यादा फोकस करने लगता है politics में। और उससे क्या होता है कि जब आप एक ही कम्युनिटी के लिए जो मेजोरिटी में उसके लिए काम करने लग जाओगे तो उसको आप मेजोरिटेरियनिज्म कहा जाता है। और दूसरी बात, जब आप कम हो जाओगे, आपके जो माइनॉरिटी में आ जाओगे, तो आप उससे क्या करोगे, एक सेपरेट पॉलिटिकल पार्टी बनाने की कोशिश करोगे या ऐसी पार्टी को सपोर्ट करोगे जो आपके लिए काम करे। तो ये दूसरा रीज़न है जो कि आपका Communalism में इफेक्ट आता है, जो आपको देखा जाता है Communalism में। अब हम आगे देखते हैं किस तरीके से कि आपका जो Religion है वो politics में फ्लो करता है, किस तरीके से फैलाया जाता है वो देखेंगे। This involves the use of scared symbols, religious leaders, emotional appeal and fanfare in order to bring the followers of one religion together in the political arena. तो क्या करते हैं, कई बार जो लीडर्स होते हैं वो एक ऐसी बातें करते हैं, ऐसे सिंबल्स यूज़ करते हैं, ऐसी अपील करते हैं जिससे कि उसकी कम्युनिटी के लोग क्या करते हैं, उसकी तरफ अट्रैक्ट हो जाते हैं उस लीडर की तरफ और उसको फॉलो करने लग जाते हैं। In election politics is often involves special appeal in the interest और emotions of the voters of one religion in a preferences to others. अब क्या होता है कि कई बार जो आपके लीडर्स होते हैं politics में वो क्या करते हैं, कुछ ऐसे सोशल अपील्स करते हैं जिससे कि एक इंटरेस्ट बनता है या इमोशंस बनता है, जिससे कि वो उन पर्टिकुलर कम्युनिटी के वोटर्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेते हैं और बाकियों को वो नेग्लेक्ट कर देते हैं, क्योंकि उनको पता होता है मेजोरिटी में ये Religion के लोग हैं तो वो उनको वोट करेंगे। अब देखेंगे नेक्स्ट फोर्थ पॉइंट क्या है। Sometime Communalism takes its most ugly form of communal violence. अब जब ज़्यादा ही कुछ गड़बड़ हो जाती है, जब आप डिफरेंसेस ज़्यादा बना लेंगे, आपके डिस्क्रिमिनेशन ज़्यादा होने लगेगा Communalism के बेस पे, तो उससे क्या होगा, आपका कम्युनल वायलेंस स्टार्ट होगा, राइट्स हो जाएँगे, मास केयर होंगे। मास केयर बोलते हैं जब आपका रक्तपात होता है, जब आपस में हज़ारों सैकड़ों लोग आपस में लड़ते हैं और मरते हैं, ठीक है, उसको आप मास केयर कहते हैं। राइट्स आपके जो होते हैं, आपके दंगे होते हैं, उसको कहा जाता है। जैसे कि आपका India and Pakistan suffered some of the most communal riots at the time of partition. उस टाइम आपको पता ही है कितने लोग, हज़ारों लोगों को एक जगह से दूसरी जगह जाना पड़ा था, उसमें बहुत सारे दंगे हुए थे हिंदू मुस्लिम्स के। Okay, the post independence the period has also seen large scale communal violence. और ये जब आपके उसके बाद भी होते रहते हैं, जो भी माइनॉरिटी होती है जब उनको डिस्क्रिमिनेशन होता है तो वो वायलेंस में आ जाते हैं अपने राइट्स के लिए। अब Secular state क्या होता है, अब सेकुलर का मतलब क्या होता है, सबसे इंपॉर्टेंट तो है आपका ये वर्ड है कि आप सेकुलर का मतलब क्या होता है। सेकुलर का मतलब होता है when you believe there is no religion which is more important than other. आपको कभी ये ना लगे कि हमारा Religion सबसे ऊपर है दूसरे का कम है। जब आपको लगे कि कोई Religion किसी से इम्पोर्टेंट नहीं है, सब एक जैसे हैं और सबके लिए इक्वालिटी होनी चाहिए, तो उसको सेकुलर कहा जाता है। अब Secular state कैसे बनेगा, कोई भी कंट्री सेकुलर कैसे होगी या सेकुलर होने से क्या होगा, वो हम इसमें देखते हैं। Communalism was and continues to be one of the major challenge to democracy in our country. अब आपको पता ही है हमारे कंट्री में इतने सारे Religion हैं, इतने सारी Caste हैं, इतने सारे क्रीड्स रहते हैं, अलग-अलग लोग हैं, वैरायटीज़ हैं, Religion की हैं। तो ये Communalism सबसे बड़ा एक हमारा चैलेंज रहा है हमारी कंट्री के लिए। The makers of our constitution were aware of this challenge, ठीक है। तो इस चैलेंज से वो लोग अवेयर थे जिन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया। That is why they choose the model of secular state. तो उन्होंने एक सबसे अच्छा एक जो आइडिया निकाला वो निकाला एक Secular state बनाने का। अब Secular state बनेगा कैसे? This voice was preferred in the seventh constitutional provision that we studied last year. अब आपने उसमें पढ़ा था कि किस तरीके से Secular state बनाया जा सकता है, उनके लिए क्या स्टेप्स होते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं पहला पॉइंट क्या है इसमें। There is no official language for the Indian state. हमारी कंट्री की कोई भी ऑफिशियली लैंग्वेज आप नहीं है, आप हिंदी को ऑफिशियल लैंग्वेज नहीं कर सकते, ठीक है। पर्टिकुलर एक कोई भी आपकी नेशनल लैंग्वेज नहीं है, हमारे बस वो वर्किंग लैंग्वेज है जिनको एक कॉन्स्टिट्यूशनल लैंग्वेज है, जिनको आप हिंदी और इंग्लिश और ऐसी आपके 21 लैंग्वेजेस हैं जिनको शेड्यूल्ड लैंग्वेज कहा जाता है। Unlike the status of the Buddhism in Sri Lanka, that of Islam in Pakistan and that of Christianity in England, our constitution does not give a special status to any language. तो आपको समझ में आ गया, किसी भी पर्टिकुलर लैंग्वेज को कॉन्स्टिट्यूशन ने आपका ऑफिशियल लैंग्वेज का दर्जा नहीं दिया है। किसी को भी ये नहीं कहा है कि हमारी कंट्री की लैंग्वेज ये है, ऐसी कोई भी हमारी लैंग्वेज नहीं है, ठीक है। अब आगे चलते हैं, अब आगे क्या है देखेंगे। नेक्स्ट पॉइंट है the constitution provides to all the individuals and communities freedom to profess, practice and propagate any religion और नॉट टू फॉलो एनी। अब दूसरी सबसे अच्छी चीज़ जो कॉन्स्टिट्यूशन ने कहा है, आपका जो Communalism है उसको ख़त्म करने के लिए और Secular state बनाने के लिए, अगर आपका मन करे तो आप किसी को भी अपना सकते हैं। प्रोफेस करना, किसी भी Religion को अपना लेना, प्रैक्टिस करना, उसको आगे आप फॉलो करना, और प्रोपोगेट करने का मतलब होता है कि उसको आप बढ़ा सकते हो आगे, उसको और लोगों को बढ़ाना, फैलाना अपने उसी धर्म को जिसको आप मान रहे हो, वो सब आप कर सकते हो। और दूसरी चीज़ है कि आप किसी भी Religion को ना अपनाओ, ये भी एक प्रोविज़न है कॉन्स्टिट्यूशन में। आप सारे Religion को छोड़ के बिना किसी Religion के भी रह सकते हो। आप कह सकते हो कि मेरा कोई भी धर्म नहीं है और मैं कुछ भी फॉलो नहीं करूँगा।
ठीक है, अब अगला है the constitution prohibits discrimination on grounds of religion. तो Religion के ऊपर आप कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकते हो, उसके लिए आपके पास रूल्स हैं, कॉन्स्टिट्यूशन भी उस चीज़ की मनाही करता है। चलिए अगला पॉइंट है, at the same time the constitution allows the states to intervene in the matters of religion in order to ensure equality within the religious community. अब दूसरी तरफ ये भी है कि जो स्टेट को कॉन्स्टिट्यूशन ने ये पावर दी है कि वो अपने स्टेट के अंदर रिलीजियस जो कोई कम्युनिटी है उसके अंदर अगर कोई डिस्प्यूट है, कोई अनइक्वालिटी है, कोई डिस्क्रिमिनेशन है, तो उसको हटाने के लिए वो अपने एक रूल्स खुद के बना सकती है। जैसे कि एग्जांपल था आपके जो अनटचेबिलिटीज़ थी, आपके पास जो अनटचेबिलिटीज़ थी वो बहुत ज़्यादा थी, हर स्टेट्स में देखने को मिलता था वो चीज़ को, तो उनको हटाने के लिए आपकी स्टेट्स क्या करती है, अपने हिसाब से भी काम कर सकती है और सेंट्रल गवर्नमेंट या आपका नेशनल लेवल पे भी इस पर काम हो सकता है। ठीक है, चलिए अब हम आगे देखेंगे Caste and politics. अब किस तरीके से जो आपकी Caste है वो politics में इन्वॉल्व होती है, चलिए अभी इसको हम देखेंगे। We have seen two instances of expressions of social division in the arena of politics, one largely positive and the other largely negative. Let us turn to our final case, that of caste and politics, that has both positive and the negative aspects. अब हम लास्ट अपने जो आ रहे हैं एंड में, जो कि आपका Caste और politics में है, उसमें आप देखेंगे कि जो Caste है वो किस तरीके से पॉजिटिव भी हो सकती है आपकी डेमोक्रेसी में या कंट्री के लिए, और नेगेटिव भी हो सकती है। अभी तक आपने देखा कि एक तरफ आपने नेगेटिव देखा कि किस तरीके से Communalism पूरी तरीके से नेगेटिव है, और दूसरी तरफ आपने देखा कि सेकुलरिज्म कितना अच्छा है और उसे कितना अच्छे तरीके से आप नेशनलिज्म को आगे प्रमोट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आगे। Caste inequalities क्या है हमारे पास, वो तो आप जानते ही हैं, पहले भी हमने डिस्कस किया है किस तरीके से हमारे इनइक्वालिटीज़ कंट्रीज़ के अंदर देखा जाता है। देखेंगे, unlike gender and religion, caste division is special to India. All societies have some kind of social inequalities and some form of division of labour. In most societies, occupations are passed on from one generation to another. आपने देखा होगा बिजनेसमैन उनके जो बेटे या उनके जो लड़कियां होती हैं वो भी क्या करती हैं, अपने फादर्स के साथ या ग्रैंडफादर के साथ वो बिजनेस में आ जाते हैं। आपने देखा होगा अगर फादर डॉक्टर हैं तो उनके जो डॉटर होंगे या जो सन होंगे वो भी डॉक्टर, डॉक्टर आपको देखने को मिलेंगे। तो वो यही कहना चाह रहे हैं कि जो भी आपका बिजनेस है या लेबर है वो एक तरीके से ट्रांसफॉर्म होता है जनरेशन से दूसरे जनरेशन में। Caste system is an extreme form of this. अब Caste सिस्टम इससे ज़्यादा बड़े रूप में होता है, जैसे कि what makes it different from other societies is that in this system hereditary occupational division was sanctioned by rituals. अब जैसे कि जो आपकी जो डिवीजन होता है Caste का वो कैसे होता है, वो आपका हेरिडेटरी होता है। अब हेरिडेटरी का मतलब क्या होता है कि अगर आप हिंदू के फैमिली में आपका जन्म हुआ है तो आप क्या हो गए, हिंदू हो गए। आप मुस्लिम्स के यहाँ पैदा हुए होते तो आप क्या होते, मुस्लिम हो। और क्रिश्चियन के यहाँ होते तो आप क्रिश्चियन होते। सिख के यहाँ पैदा हुए होते तो आप सिख होते। तो ये क्या हेरिडेटरी चलता है, जो कि उसके बाद आपके रिचुअल्स आ जाते हैं जिससे कि आप उस चीज़ को फॉलो करने लगते हैं। Members of the same caste group were supposed to form a social community that practiced the same and similar occupations, married within the caste group and did not eat with members of the other caste groups. तो यही तो होता था, आपने पहले भी सुना था कि एक ही जगह एक जैसे लोग जाते हैं, मंदिर में हिंदू आएँगे आपके, मस्जिद में आपके वो लोग जाएँगे, खाना भी आप उसी तरीके से खाते हैं, बाकी लोगों के साथ आप नहीं खा बैठते हैं, उनके साथ खाना नहीं खाते हैं। The caste system was based on exclusion of and discrimination against the outer caste groups. Caste system was based on exclusion of and discrimination against the outer caste groups. They were subjected to the inhuman practice of untouchability about which we have studied in the class 9. तो अनटचेबिलिटी आपने उस टाइम पढ़ा था। तो इसी तरीके से जो Caste सिस्टम था वो भी यही कहता था कि भाई एक पर्टिकुलर Caste के लोग पर्टिकुलर Caste में ही रहेंगे, वो दूसरे के साथ उतना इन्वॉल्वमेंट नहीं करेंगे। अब आपने एक चीज़ देखा होगा कि जो आपकी Caste प्रॉब्लम है वो आपके जो विलेजेस हैं, रूरल एरियाज़ हैं, वहाँ ज़्यादातर देखा जाता है। बट जैसे आप अर्बन एरियाज़ में आते हैं तो अर्बन एरियाज़ में आते ही आपका क्या हो जाता है, लोगों को इन चीज़ों का इतना फ़र्क नहीं पड़ता है, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, सब लोग एक साथ मिलके काम कर रहे होते हैं। किसी कंपनीज़ में, होटल्स में आप जाते हैं, शहरों में आप देखें, फास्ट फूड आप खाते हैं, रेस्टोरेंट में आप जाते हैं, होटल्स में आप जाते हैं, वहाँ पे आप ये चीज़ मैटर नहीं करते और ना आप इन चीज़ों के बारे में सोचते हैं कि सामने वाला व्यक्ति जो है वो किस Caste का है या वो खाना बनाने वाला किस Caste का है, ये चीज़ आप नहीं देखते हैं, ठीक है। और जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन है आपको पता है वो भी इस चीज़ को प्रोहिबिट करता है कि there is no discrimination on the base of caste, जो कि आपके आर्टिकल 15 में है, आपको मैंने लास्ट चैप्टर में भी बताया था और इस चैप्टर में भी बताया था स्टार्टिंग में, ठीक है। और उस तरीके से आपके पास जो प्रोहिबिटेड है उनके लिए लॉज भी बने हैं, उसके लिए आपके पनिशमेंट भी है अगर आप डिस्क्रिमिनेशन करते हो। चलिए अब आगे देखते हैं। Yet caste has not disappeared from contemporary India. तो जो आपका इंडिया है इस टाइम पे, कंटेम्प्रेरी इंडिया का मतलब जाए तो करंट इंडिया जो है अभी आपका, वहाँ पे अभी पूरी तरीके से जो Caste है वो अभी आपका डिसअपियर नहीं हुआ है। Some of the older aspect of caste have persisted. Even now most people marry within their own caste and tribe. आपको पता ही है अभी भी आपके यहाँ पे या आपके शहरों में भी इवन कई जगह पे देखा जाता है कि जो आपके सेम कम्युनिटी के लोग होते हैं, हिंदूज़ हैं, वो आप हिंदू में ही शादी कर रहे हैं, या जो Caste हैं वो Caste में ही करते हैं, तो ये सब अभी भी इन्वॉल्व होता है। Untouchability has not ended completely despite constitutional prohibition. अभी तक जो कॉन्स्टिट्यूशनल जो आपके प्रोहिबिशन बने उसके होते हुए भी अभी भी आपकी जो अनटचेबिलिटी है कहीं ना कहीं वो रूरल एरिया विलेजेस में देखने को मिलती है। Effects of countries of advantages and disadvantages continue to be felt today. The caste group that and access to educational under the old system have done very well in acquiring modern education as well. Those groups that did not have access to education or were prohibited from acquiring it have naturally lagged behind. अब वो क्या हो रहा है कि जो आपकी Caste सिस्टम था आप जानते हैं वो पहले से चला आ रहा है। दूसरी बात जो आपका एजुकेशनल सिस्टम था वो भी आप जानते हैं कि जो अपर क्लास के लोग हो तो पहले उन्हीं को आपके जो ब्राह्मण्स थे जो क्षत्रिय थे उन लोगों को ही एजुकेशन फील्ड दिया जाता था। बाकी जो आपके जो दूसरे ग्रुप होते थे, जो आप जो शूद्र होते थे, जो वैश्य होते थे, वो क्या होते थे आपके बिजनेस के लिए और आपके जो नीचे सफाई के काम होते थे, इस तरीके से उनको डिवाइड किया गया था। तो उनको एजुकेशन का मौका नहीं मिला, इसलिए उनको क्या हो गया, लैग होने लगे वो लोग पीछे से और डिसएडवांटेज की वो कैटेगरी में आ गए, जिससे कि आप जानते हैं फिर डिस्क्रिमिनेशन होना उनका स्टार्ट हो गया। That is why there is a disproportionality large presence of upper caste among the urban middle class in our community. तो आपने इसीलिए वो कह रहे हैं कि इसी वजह से आपको क्या डिस्क्रिमिनेशन देखने को मिलता है कि आपके जो अपर क्लास होते हैं या जो अपर मिडिल क्लास होते हैं उनमें और लोअर क्लासेस में। अब देखेंगे हम कि Caste किस तरीके से politics में इन्वॉल्व होती है और क्या उसके इफेक्ट होते हैं। चलिए, as in the case of communalism, casteism is rooted in the belief that caste is the sole basis of social community. अभी आपको मैंने क्या बताया था, कोई भी जो I S M लगा होता है जिन वर्ड्स में, वो एक आइडियोलॉजी होती है जिसको लोग प्रैक्टिस, प्रैक्टिस करते हैं। तो वो ये कह रहा है कि Communalism से ज़्यादा एक जो आपका कास्टिज्म है वो बिल्कुल रूटेड है, लोगों के अंदर घुसा हुआ है दिमाग में कि भाई पर्टिकुलर जो कम्युनिटी है वो, वो उन्हीं कम्युनिटी के साथ लोग रहेंगे, दूसरी कम्युनिटी में वो नहीं जाएँगे। According to this way of thinking, people belonging to the same caste belong to a natural social community and have the same interest which they do not share with the anyone from other caste. यही चीज़ मैं आपको बताया था, एक चीज़ एक ही कंट्री में रहेंगे पर उनका क्या होगा कि एक Caste आ जाती है, फिर उस Caste से वो उसी Caste के बारे में सोचते हैं, उसी के हिसाब से वो काम करते हैं, उसी के इंटरेस्ट के लिए वो देखते हैं और सोचते हैं हम तो इसी में रहना है, दूसरे को हमारे कम्युनिटी से कोई इंटरेस्ट उनका मिलता जुलता नहीं है, तो इसलिए उनको वो डिस्क्रिमिनेट कर देते हैं। तो as we saw in the case of communalism, such a belief is not born out of our experience. अब जो आपका Communalism होता है उसको हमने देखा था वो कैसे बनता है, वो आपकी एक आइडियोलॉजी बनती है, उसको आप फॉलो करते हैं, फिर उसको आप एक्सपीरियंस करते हैं और उसी को आप आगे बढ़ाते चले जाते हैं। Caste is one aspect of our experience but it is not the only relevant और the most appropriate important aspect. अब Caste भी आपने देखा और आप ये भी जानते हैं कि ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका फैक्टर नहीं है जिसको कि आप फील करते हैं। आपके और भी ऐसे केसेस होते हैं जिनको आप देखेंगे अभी politics में किस तरीके से ये इफेक्ट करते हैं जो आपकी Caste होती है। When parties choose candidates in elections, they keep in mind the caste composition of electorate and nominate candidates from different castes so as to muster necessary support to win elections. तो वो क्या करते हैं, जब भी कोई आपके पार्टीज होती है वो किसी कैंडिडेट को इलेक्शन में खड़ा करती हैं लड़ने के लिए, तो उनके दिमाग में एक कंपोजिशन होता है कि उस एरिया के में कितने Caste के लोग रहते हैं, कितनी उनकी परसेंटेज है, उसी हिसाब से वो क्या करते हैं आज भी उस टाइप के कैंडिडेट्स को खड़ा करते हैं जिससे कि उसको उस Caste के वोट्स आसानी से मिल सकें। क्योंकि आपको पता है अभी भी हमारे जो Caste है मैंने बताया वो अभी भी दिल दिमाग सब जगह घुसी हुई है कि हमें अपने ही Caste में लोगों के साथ रहना है। पहले से आपको अपने घरों में ये चीज़ दिखाया जाता है, सुनाया जाता है, तो उसी तरीके से फिर वो वोट की जब बारी आती है तो भी ये कहा जाता है कि वो हमारे कम्युनिटी का है, उसी को वोट दो, भले वो कैसा भी कैंडिडेट हो। ओके, तो इसीलिए जो पार्टीज़ होती हैं वो भी इस चीज़ को जानती हैं, इसीलिए वो उसी तरीके का कैंडिडेट भी वो खड़ा करती हैं। When governments are formed, political party usually take care of the representatives of different caste and tribes find a place in it. तो उसके बाद क्या होता है, जब गवर्नमेंट बन जाती है तो पॉलिटिकल पार्टीज का क्या होता है, उनका यूजुअली उनका काम होता है कि वो चाहे सबके लिए काम करती है, फिर चाहे वो किसी भी कम्युनिटी का हो। अब आपकी जो गवर्नमेंट है आपकी जो कंट्री की, अब वो किसी एक के लिए एक के लिए पॉलिसी थोड़ी बना सकते हो। ये चीज़ हमको समझनी चाहिए कि गवर्नमेंट बनने के बाद आप चाहे आपने Caste के हिसाब से वोट दिया, पर जो गवर्नमेंट होती है वो सबके लिए बराबर सोचती है, चाहे वो किसी भी कम्युनिटी के हो। अब चलिए अब अगला पॉइंट देखेंगे हम क्या है। Political parties and candidates in elections make appeals to the caste sentiment to muster support. Some political parties are known favour some caste and seen as their representatives. तो कई बार क्या होता है कि
जो लीडर्स होते हैं वो इस तरीके से बात करते हैं कि किसी पर्टिकुलर Caste के लोगों को इमोशनली अपनी तरफ किया जा सके। और कई बार ये देखा भी जाता है कि कुछ पॉलिटिकल पार्टी किसी पर्टिकुलर Religion को या Caste के लोगों को ज़्यादा सपोर्ट करती है, ठीक है ना।
तो अब हमारे पास अगला टॉपिक क्या है, वो है हमारे पास यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज। अब इसमें क्या होता है कि एक व्यक्ति को एक वोट का अधिकार बनता है, जो भी आपके सिटीज़न है इंडिया के, हर एक सिटीजन को एक वोट का राइट मिला है, जिससे कि क्या होता है, जो आपके पॉलिटिकल पार्टीज़ होते हैं वो एक सिक्योर कर पाते हैं पॉलिटिकल सपोर्ट कि उनको हर सिटीजन से एक वोट का सपोर्ट मिल सकेगा, चाहे वो किसी भी Caste या क्रीड का होगा। तो इससे होता क्या है, इससे कि एक कॉन्शियसनेस बनता है लोगों के बीच में, जिससे कि जो Caste अभी तक जिनको इन्फीरियर या लो समझा जाता था उनके पास भी क्या आता है, एक राइट मिलता है, जिससे कि वो अपना एक पोजीशन या अपना एक अधिकार पॉलिटिकल पार्टी के ऊपर बनाते हैं। The focus on caste in politics can sometimes give an impression that elections are all about caste and nothing else. That is far from truth. Just consider this. अब कई बार ऐसा लगेगा कि केवल Caste ही पूरी जो politics में इन्वॉल्व है और वही बहुत इंपॉर्टेंट है, बाकी सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है। No parliamentary constituency in the country has clear majority of one single caste. तो आप जानते हैं कि आपके पास कोई भी ऐसी कॉन्स्टिट्यूएंसी नहीं है जिसमें कि सिंगल Caste के लोग रहते हों और वही उस एरिया में रहते हैं और उन्हीं का केवल वोट वहाँ पे काउंट होता है। हर जगह पे डिफरेंट टाइप के Caste के लोग रहते हैं एक साथ एक जगह पर। तो किसी भी एक Caste को आप अगर अपनी तरफ इन्फ्लुएंस कर लेंगे तो आप इलेक्शन नहीं जीत पाएंगे। So every candidate and party needs to win confidence of more than one caste and community to win elections. ठीक है, सेकंड पॉइंट क्या है इसमें देखेंगे हम। No party wins the votes of all voters of a caste और कम्युनिटी। अब आप ये भी जानते हैं कि एक ही कम्युनिटी या Caste के लोग ज़रूरी नहीं है कि एक ही व्यक्ति को वोट दें। ठीक है, when people say that a caste is a vote bank of one party, it usually means that a large proportion of voters from that caste vote for that party. अब वोट बैंक का क्या मतलब होता है कि कई बार आपने सुना होगा इलेक्शंस के टाइम पे, इसका मतलब ये होता है कि किसी पर्टिकुलर Caste के लोग केवल उसी पार्टी को वोट देते हैं, तो इसलिए उस पार्टी का वो जो एरिया होता है या जो वोटर्स होते हैं उनको वोट बैंक कहा जाता है। अब अगला पॉइंट क्या देखेंगे, many political parties may put up candidates from the same caste. अब आपको ज़रूरी नहीं है कि जो एक पार्टी है वो ही उस Caste के कैंडिडेट को खड़ा करेगी। ओके, सपोज आपके पास ए बी सी तीन पार्टीज हैं, तीनों ने सेम Caste के कैंडिडेट को खड़ा कर दिया, तो उससे क्या होगा, अब जो वोटर्स होंगे वो ज़रूरी थोड़ी है एक ही व्यक्ति को सारे दे देंगे वोट, क्योंकि तीनों कैंडिडेट सेम Caste के हैं, तो कुछ जो होंगे वो किसी कैंडिडेट को देंगे और कुछ किसी पर्टिकुलर कैंडिडेट को देंगे। ठीक है, some voters have more than one candidates from their caste while many voters have no candidates from their caste. और कईयों के पास उनके Caste का वोटर ही नहीं होगा तो वो भी तो वोट देंगे। तो इसीलिए वो कह रहे हैं कि Caste आपकी सब कुछ नहीं है कि Caste के बेस पे ही सारा इलेक्शन आप जीत जाओगे, ठीक है। तो चलिए आगे देखते हैं अब अगला point. Ruling party and the sitting MP और MLA frequently lose elections in our country. अब आपने देखा होगा जो एमएलए हैं इस साल, वो पाँच साल बाद ज़रूरी थोड़ी है दोबारा से एमएलए इलेक्ट हो जाएँगे, या जो एमपी हैं वो दोबारा से बन जाएँगे, वो भी तो अपना इलेक्शंस में हारते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? Because communities are not frozen in their political preferences. अब क्या होता है कि आप फिक्स नहीं होते हैं कि आपने इस पॉलिटिकल पार्टी को वोट दिया है तो हर बार आप इसी पॉलिटिकल पार्टी को वोट देंगे, जिससे कि जो एमएलए एक बार बन गया वो तो फिर हमेशा ही बनता रह जाएगा, ठीक है ना। तो चलिए देखते हैं आगे। Clearly while caste matters in electoral politics, so do how many other factors. अब वो और क्या क्या फैक्टर्स हैं जब Caste मैटर्स करती है तो the voters have strong attachment to the political parties, ठीक है, उनका पॉलिटिकल पार्टी जो एक फिक्स होती है वो कहते हैं हम तो उसी को वोट देंगे, तो उनका एक अटैचमेंट होता है उसके साथ, often stronger than their attachment to their caste और कम्युनिटी। और कई बार अपनी कम्युनिटी और Caste से भी ज़्यादा उनका अपनी पॉलिटिकल पार्टी के लिए उनका अटैचमेंट ज़्यादा होता है। People within the same caste और community have different interest depending on their economic condition. जैसे कि मैंने पहले बताया था, रिच एंड पुअर और men or women from the same caste often vote differently. People's assessment of preferences of the government and the popularity rating of the leaders matters are often adverse in elections. तो वो ये ऐसा कहना चाह रहे हैं कि रिच और पुअर हो, मेन वुमेन हो, तो इनके अलग-अलग अपने इंटरेस्ट होते हैं, जिससे कि इनकी जो कैंडिडेट को जो वोट देते हैं उसमें भी आपके बहुत डिफरेंसेस आते हैं। ज़रूरी नहीं है कि अगर वो आपके Caste के हैं कैंडिडेट तो सब लोग उन्हीं को वोट दे देंगे, ऐसा नहीं होता है, ठीक है ना। अब हम देखेंगे Politics in caste. अभी तो आपने देखा कि Caste का क्या रोल है politics में, अब हम देखेंगे कि politics किस तरीके से Caste में इन्वॉल्व करती है। देखेंगे we have so far looked at what caste does to politics, ठीक है, हमने अभी देखा कि Caste क्या करता है, politics में कैसा इन्फ्लुएंस करता है। But it does not mean that there is only one way relation between caste and politics. तो इसका मतलब ये नहीं है कि केवल Caste ही आपकी politics में इन्वॉल्व करती है या इसको इन्फ्लुएंस करती है। आपकी जो politics है वो क्या करती है, वो भी आपके Caste system को क्या करती है, इन्फ्लुएंस करती है। अब कैसे वो इन्फ्लुएंस करती है और कैसे उसको आप पॉलिटिकल अरीना में यूज़ किया जाता है वो देखेंगे हम। चलिए, तो आपके पास यहाँ पे फर्स्ट पॉइंट है, each caste group tries to become bigger by incorporating within it neighbouring caste and sub caste which were earlier excluded from it. अब क्या कर रहे हैं कि जो कई Caste ग्रुप्स होते हैं, जो कि छोटे-छोटे ग्रुप्स होते हैं, वो किसी के से जैसे बड़े ग्रुप से पहले अलग हुए होते हैं, तो वो आपस में एक दूसरे से मिलते हैं और अपना इन्वॉल्वमेंट एक साथ बनाते हैं, जिससे कि उनका क्या हो सके, एक बड़ा ग्रुप बन सके। और जब बड़ा ग्रुप बनेगा तो इनका इन्फ्लुएंस क्या होगा politics में, ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है ना। दूसरा पॉइंट क्या है, various caste groups are required to enter into a coalition with other caste और communities and thus enter into a dialogue and negotiation. अब उससे क्या होता है कि जब आपके वेरियस Caste ग्रुप होते हैं वो दूसरे Caste के साथ कोएलिशन करते हैं, उनके साथ समझौता कर लेते हैं, कम्युनिटी के साथ समझौता कर लेते हैं, तो उससे क्या होता है उनके आपसी बीच में क्या होते हैं, बातचीत शुरू हो जाती है, नेगोशिएशन शुरू हो जाता है कि भाई हम आपके साथ ये कर रहे हैं, अब हमको भी सपोर्ट करो। तो ये बातें सारी क्या होती हैं, छोटे मोटे आपके जो पॉलिटिकल इश्यूज होते हैं वो आपस में नेगोशिएट होने लगते हैं। तीसरा पॉइंट देखिए, new kind of caste groups have come up in political arena like backward and forward caste groups. तो उसी से क्या हुआ कि जो पिछड़े जो लोग थे या जो Caste थी उन्होंने आपस में अपने आप को जुड़कर अपना क्या बना लिया, एक बैकवर्ड ग्रुप बना लिया, जिससे कि वो पॉलिटिकल पार्टीज को इन्फ्लुएंस करते हैं, ठीक है ना। Thus caste plays different kind of roles in politics. In some situations, expression of caste different in politics give many disadvantages community uh, space to demand their share of power. अब कई बार क्या होता है कि जो आपके Caste से जो इन्फ्लुएंस होता है politics में, उससे कई बार क्या होता है कि जो आपके बैकवर्ड क्लासेस होते हैं उनको एक तरीके से मौका मिल जाता है कि वो वहाँ से थोड़ी सी पावर ले सके पॉलिटिकल पार्टीज से। तो उससे क्या होता है, in this sense caste politics has helped people from Dalits and OBC caste to gain better access to decision making. अब उससे क्या हुआ कि जब ये जो आपके मैंने बताया कि जो स्मॉल ग्रुप्स ऑफ Caste थे एक साथ इकट्ठे हो गए तो वो क्या हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं। बड़े होने के बाद वो क्या होता है, आपका politics में पार्टिसिपेट करेंगे और जिससे कि उनको भी आपके जो एम एल एस उनके, उनके भी आपके कहाँ जाएँगे, पार्लियामेंट में पहुँचेंगे, और वो भी एक तरीके से आपके डिसीजन जो मेकिंग जो हमारी बॉडी है उसमें वो पार्ट कर सकेंगे, ठीक है ना। Several political and non political organisations have been demanding and agitating for an end to discrimination against particular caste for more dignity and more access to land, resource and opportunities. और ये तो मेरे को आपको पता ही है कि पहले से ही लोग एजिटेट कर रहे हैं, आंदोलन चलते रहते हैं कि आपको ये जो डिस्क्रिमिनेशन है लोअर Caste के लिए वो ख़त्म किया जाए और उनको इक्वल एक्सेस मिले, चाहे वो लैंड हो, चाहे वो कोई भी रिसोर्स हो या अपॉर्चुनिटी हो। चलिए आगे देखते हैं। At the same time exclusive attention to caste can produce negative results. अभी मैंने यहाँ इस वाले केस में मैंने बताया कि अगर Caste को थोड़ा सा इन्वॉल्व किया जाए, politics अगर Caste में आ जाए, तो उससे क्या होगा कि आपके जो दलित हैं उनको एक मौका मिलेगा
अपने पॉलिटिकल पार्टी फॉर्म करो या उसमें आप पार्टिसिपेट करो जिससे कि उनको डिसीजन मेकिंग में हेल्प मिले। बट अगर वो ज़्यादा आ जाए तो उससे क्या होगा, उससे भी आपके नेगेटिव इफेक्ट होंगे। क्या होंगे? As in the case of religion, politics based on the caste identity alone can not very healthy in a democracy. अगर पूरा सब कुछ Caste जो है वो Caste के बेस पे हो जाए politics में तो वो बिल्कुल भी हेल्दी नहीं होगा। किस तरीके से? It can divert attention from other pressing issues like poverty, development and corruption. अब ये जो इतने इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं इससे ध्यान हट जाएगा और हमारा केवल किस पे चला जाएगा, Caste पे चला जाएगा और हम Caste पे ही अपना काम करना शुरू कर देंगे, किस तरीके से इस Caste के लोगों को ऊपर किया जाए और उनको प्रमोट किया जाए, हमारा ध्यान केवल उधर ही चला जाएगा, ठीक है ना। और जिससे क्या होगा, आपका डिवीजन हो जाएगा सोसाइटीज़ में और टेंशन पैदा होगी, कॉन्फ्लिक्ट होगा और वायलेंस होने लग जाएगा। तो इस चीज़ का भी हमें ध्यान रखना चाहिए कि ज़्यादा अगर आप इन्फ्लुएंस करेंगे politics का Caste में तो ये सारी दिक्कत आपकी स्टार्ट हो जाएगी। तो ये आपका चैप्टर था जो आपने देखा और किस तरीके से इसमें इन्फ्लुएंस था politics का Caste में और Caste का भी politics में, तो आप अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। और ये आपके पास नीचे एक्सरसाइज है, आप देख सकते हैं, इसको आप ट्राई करेंगे, मैं आपको इसके आंसर्स भी प्रोवाइड कर दूंगा। Thank you.